नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एजुकेशन जोब लाइन पर दोस्तों आज हम एक बहुती बड़े टोपिक को लेकर बात करने वाले हैं कि हर्याना गुरूप D की आंस्वर की आने के बाद अब इसकी फाइनल कटोप क्या रहने वाली है साथ ही दोस्तों हम आपको यह बता दें कि आंस्वर की आने के सूचना हमारे चैनल दुवारा कल सुबह सबसे पहले आपको बताई गई थी चाहे तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और जब भी आपका ओफिशल रिजल्ट या ओफिशल कटोप जारी होगी गंटी के आइकन को दबाने पर हमारे सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगे वैसे दोस्तों सभी को आंस्वर की मिल गई हैं लेकिन यदि किसी को आंस्वर की की पीडियेप नहीं मिली हो तो वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर दिये गए लिंक से आंस्वर की डाउनलोड कर सकता है तो दोस्तों गुरूप D की आंस्वर की जारी होने के बाद लगबग 80% अभ्यरतियों का कहना है कि 3-5 नंबर हमारे कम हो गए है क्योंकि पहले उन्होंने अपने इस तरपर या कोचिंग के आंस्वर की से अपनी आंस्वर की मिलान की थी और अब जब ओफिशल आंस्वर की आई तो उन्होंने देखा कि उनके लगबग 3-5 नंबर कम हो रहे है तो दोस्तों आंस्वर की जारी होने के बाद हमने एक expected cutoff बनाई है जिसे आप देख सकते हैं तो दोस्तों इसके लिए हमने exit pull का निर्मान किया था इसमें हमने विभिन अभ्यरतियों से उनके नमबर पूछे थे कि आंस्वर की आने के बाद उनके नमबर कितने आ रहे हैं तो आप देख सकते हैं लगबग 65% से जादा 12% अभ्यरती 61-65 नमबर के बीच 12% अभ्यरती और 56-60 के बीच 18% अभ्यरती और 50-55 के बीच 30% अभ्यरती और 50-68% अभ्यरती और अपने नमबर बताए हैं तो यह सर्वे दोस्तों हमने 5000 अभ्यरती ओपर किया है और उनसे उनके नमबर पूछे हैं तो इसी के आधार पर यानि आप ही के दुआरा बताए गई नमरों के आधार पर हमारे विशेशक्यों की टीम दुआरा विभिन पक्सों को ध्यान में रखते हुए एक सटिक फाइनल कटोप तयार की गई है यह कटोप माइनस या पलस वन उपर या नीचे हो सकती है तो चलो दोस्तों अब हम कटोप की बात कर लेते हैं कटोप में हम सबसे पहले बात करेंगे जर्नल काश्ट को लेकर इसमें यहाँ पर फश्ट में हम बताएंगे कि 90 में से आपके कितने नमबर आने चाहिए साथ में 10 नमबर जुडने के बाद फिर आपके 100 में से कितने नमबर आने चाहिए और सो में से ही आपके फाइनल कटोप जाने वाली है अब यहाँ पर कुछ अभ्यरतियों का सवाल है कि सर दस नमबर किन को मिलेंगे तो दस नमबर हम आपको बता दें कि यदि एक सर्विसमेन है या फ्रीडम फाइटर है तो पास नमबर मिलेंगे दूसरा यदि आपके पास experience है तो फिर आपको आठ नमबर मिलेंगे तीसरा विद्वा या जिनके फादर नहीं है उनको पास नमबर मिलेंगे और चोथा जिनके परिवार में कोई भी गोर्मेंट जोब नहीं है तो उनको भी पास नमबर मिलेंगे ध्यान रहे यहां maximum 10 नमबर मिल सकते है यानि ऐसा नहीं है कि आप 15 से 23 नमबर ले सकते हो maximum यहां 10 नमबर है अब किस category से आपको मिलते हैं वो आप पे depend करता है लेकिन यदि आपको यहां से 10 नमबर मिल जाते हैं तो आपका selection यहां पे होने के बहुती अधिक chance हो जाते हैं देखिए कैसे साथ ही दोस्तों हम आपको एक महत्वपूर्ण सूसना बता दें यदि आपने अभी तक document तयार नहीं किये हैं तो आप इसके document तयार कर लिजे तो अब आपको कौन-कौन से document तयार करने हैं इसके उपर हमने एक वीडियो बना रखा है और उस वीडियो का link इस वीडियो के description में सबसे उपर आपको दिया हुआ है तो वहां से आप देख लिजे कि आपको कौन-कौन से document तयार रखने हैं कटोफ में देखें तो आप journal के लिए 90 में से 54 से 56 नमबर आने चाहिए और वहीं 100 में से आपके 64 से 66 नमबर आने चाहिए BCA की बात करें तो आपके 90 में से 46 से 48 नमबर आने चाहिए और 100 में से आपके 56 से 58 नमबर आने चाहिए वहीं BCB की बात करें तो आपके 48 से 50 नमबर 90 में से आने चाहिए और 100 में से आपके 58 से 60 नमबर आने चाहिए SC की बात करें तो SC में 90 में से आपके 40 से 44 नमबर और 100 में से आपके 50 से 54 नमबर आने चाहिए PH कंडिडेट की बात करें तो 42 से 43 नमबर आपके 100 में से आने चाहिए वहीं एक्स सर्विसमेन के सो में से 40-42 नंबर आने चाहिए ध्यान रहे दोस्तों ये हमारे दोवार बताए गई एक एकस्पेक्टेड यानी संभावित कटोप है ओफिशल कटोप आपके जनवरी महा में गोशित की जाएगी इसकी ओफिशल वेबसाइट पर साथी दोस्तों आपके इस एक्जाम में कितने नंबर बैठ रही हैं हमें कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताए ताकि हम एक्जेक्ट कटोप के और अधिक नजदिक पहुच सके धन्यवाद दोस्तों